अम्रूत की चाट तो आप बना कर खाते ही रहते होंगे पर आज मैं आपके लेकर आई हूँ ऐसी स्पेशल चाट जिसका स्वाद आप कभी नहीं भुला पाएंगे तो आज हम बनाने जा रहे हैं कॉलकाता की स्पेशल अम्रूत चाट की रेसिपी बहुत ही ज्यादा टेस्ट अब चाट की रेसिपी तो आयोगे देखते हैं ऐसे कैसे बनाते हैं कि चाट पनाने के सबसे पहले हम इसका मसाला रेडी करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हमने लिया है हाफ कभ रहा धनिया आदा इंच अध्रल का टुकट्डा और 3-4 हरी मिर्च अब इन सारी चीजों क हम एक क्रैंडिंग जार में डालेंगे तो यहां पर मैंने सबसे पहले हरा धनिया डाल दिया है आदा इंच अद्रक का टुकड़ा इसे भी डालेंगे और यहां पर मेरे पास हैं तीन से चार हरी मिर्श यह बहुत जादा तीखी नहीं है अगर आपके पास तीखी वाली हैं त तो यहां पर आप अमरूद को ज़्यादा पका हुए ना लें थोड़ा सा कच्छा अमरूद इस चार्ट में अच्छा लगता है अब इसके हम दोनों सैट्स को कट करके निकाल लेंगे और इसे दो बागों में काट लेंगे और अब अमरूद को हम पीसिज में कट कर लेंग क्षमीरी ललमिर्ष पाउडर इसे बहुत अच्छा बहुत अच्छा क柴 आईगा चाट में बाउडर और यहें जाहें और ईसे हम एड़ करोडेंगे इसमें घ्माच और आपeleri पसंद हो तो और अब लास्ट में हम इसमें एड़ करेंगे दो चम्मच मस्टर्ड सॉस तो इस सॉस को एड़ करने से अमरू चाट का टेस्स इतना बढ़ जाता है कि आप इसको एक बार खा लेंगे तो आपको पार बार बनाने का मन करेंगा और इसमें आप अपनी चॉइस के अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारी चाट बनकर विल्कुल तयार है और यह देखिए मैं आपको दिखाती हूँ देखने में जितनी सुन्दर लग रही है ना खाने में उतनी ही लाजवाब है तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं तो अगर इस तरीके से आप चाट को बनाएंगे तो आपकी चाट बहुत ही जादा टेस्टी बनेगी तो फ्रेंड्स मैं तो इस चाट को एंजॉय कर रहे हूं और आप इसे घर पर कब बना रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तो फ्रेंड्स अगर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सकें तो मिलती हूं आपसे एक और नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुट बाई थेंक्स वर वाचिंग